हर इनसान चाहता है कि उसको एक लगजरी लाइफ मिले, गाड़ी, बंगला, घर, समाज में उसका सम्मान हो, यहार कोई चाहता है, पर उसके लिए काम कुछ लोग करते हैं, और कुछ लोग जो काम करते हैं उतनी सिद्दत से करते हैं, जिसके पास आज सब कुछ है न, उसके पीछे उसका संघर्स है, उसकी मेहनत है, वो कोई नहीं देख पाता, और उस मेहनत ने उसे यह सब कुछ दिया है, क्योंकि उसने जिद्द कर लिया था, पागलों की तरह कि नहीं मुझे यह पाना है, और आज वो उस मुकाम पे है, और आपको भी यदि पाना है, तु एज़िस्थी बनना पड़ेगा पागलो की तरह उसके पीछे भागना पड़ेगा पागलो की तरह जित कर लिजे तो अiszकिर दे यह चाहिए उसके लिए दिन रात मेनदमी सब्सक्तिक्ता है निक आपको कुछ और नहीं देखना चाहिए आपको केवल वही दिखना चाहिए आपको आपका डर्द, दुख, टेंसन, कुछ और नहीं केवल वही तो वही जो आपको चाहिए बिल्कुल आपको पागलो की तरह महनत करनी है मेरी बात समझ रहे हैं आप पागलो का मतलब है कि उनको ना पागल लोग जो होते हैं उन्हें एक चीज़ अगर कुछ शाये तो उसकी लिए जिद कर लेते हैं नहीं मुझे चाहिए और लेकर ही मानते हैं बिल्कुल आपको भी उसी तरह बनना होगा आपको किसी भी दुनिया का घर का और कुछ नहीं देखना है केवल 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 आपका लच्छे दिखना चाहिए दिन रात मेहनत करो जो वो मांग रहा है न जो त्याग वो आपकी सफलता मांग रही है उसे वो सब कुछ दो लेकिन आपको उसके बदले सफलता चाहिए ही चाहिए इतना द्रड निश्चे तो आपको रखना ही है इतना जिद आपको रखना ही है कि उसके लिए जो आपको देना पड़ेगा आपकी मेहनत आपका दिन रात वो आप दोगे लेकिन आपको वो अचीव करना है जो आप अचीव करना चाहते हो आपको उसके सीवा कुछ और नहीं दिखना चाहिए आपको केवल वही दिखना चाहिए आप दिन रात केवल उसी के बारे में सोचिए उसी के लिए करिए, उसी के लिए जीए और उसके बाद आप देखेंगे न आपको सफलता कैसे नहीं मिलती आपको सफलता मिलेगी ही मिलेगी आपने ये डायलोग तो सुना ही होगा कि जब आप सिद्दत से किसी चीज को पाने की कोसिस करते हैं न तो कायनात भी उसे आपसे मिलाने की साजिस करती है और ये बात एकदम सच है कि जब आप सिद्धत से पूरी दिन रात लगन से किवल उसी चीज के बारे में सूचेंगे करेंगे तो आपको सफल होने से ना कोई भी नहीं रोक सकता भगवान को भी मजबूर हो जाना पड़ेगा आपके आगी भगवान को भी लगेगा कि बस हो गया अब मुझे इसको दे ही देना चाहिए अब मुझे इसको वो दे देना चाहिए जो ये चाहता है इतनी महनत करो कि काइनात को भी आपके जिद के आगे रुकना पड़े जुकना पड़े आज जिसने भी मैडली पागलों की तरह महनत की है न आप आज उसे ऐसी मुकाम पर देखेंगे जहां वो औरों के लिए भी डेरडा का स्रोत है जिस दिन आपको आपके लक्ष को पाने के लिए कोसिस करते समय न भूक लगे न प्यास लगे न कुछ लगे उस दिन आप समझ जाना कि आप सही डारेक्शन में जा रहे हैं आपको अब आपका लक्ष मिलेगा आप इसी तरह आपको मेनत करना होगा अब आपको और कुछ नहीं देखना है हारते वही हैं जो सिकायते बार-बार करते हैं और मंजले उन्ही को मिलती हैं जो कोसिस हजार बार करते हैं इतनी कोसिस करिए, आप बार बार कोसिस करिए, हजार बार कोसिस करिए, आप देखिए क्यों नहीं होगा, होना ही है उसको, क्योंकि आप उसी के लिए ही जी रहे हैं और वो आपको न मिले, ऐसा हो ही नहीं सकता, लेकिन एक, दो, तीन बार कोसिस करके सांत मत बैठिए, हजार कि यदे आपका जित कोशुच करें गये यदि आपका जीद इतना मजबूत नहीं है तो आप시ार मान जाएंगे लेकिन आप जिद्धी बनेंगे पागलों की तरफ तौअब हजार बार कोशुच करेंगे लेकिन उसको पाएंगे जरूरर और यदि आप में तो बन पागलों कित्र जिद्दी पाईए उसी आज आप चाहे जितना संगहर्ष कर लें लेकिन कल जब आपको वो सफलता मिलेगी नव तो दर्द न मायने नहीं रखेगा लेकिन वो दर्द वो परिसानी जो आपने संगहर्ष के समय जहली है वो औरों के लिए एक प्रेनडा का स्रो कर लिजिए उसके लिए मेहनत करना सुरू कर दीजिए और यदि आपको मेरे वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलाओ न तो ज़रूर लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उको भी सेयर कीजिए जिससे कि उन्हें ही कुछ सीखने को मिले